नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। ये वीडियो होने वाला है मुल्तान सुल्तान वर्सेस कराची किंग के बीच, जो खेला जाएगा first play off Pakistan super league का। तो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे दोनों ही टीम के बारे में, डेप्थ ANALYSIS करेंगे, साथ ही साथ आपको मिलने वाला है guys dream11 team, captain vice captain options and guys grand league के कॉम्बिनेशन। तो मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो, और वीडियो पसंद आए तो जरूर से लाइक कर देना। चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, because हम लोग PSL कवर कर रहे हैं गाइस। साथ ही साथ आपको मिलेगा DREAM11 Vinci प्रीमियर लीग का मैचेस के वीडियोस एंड ANALYSIS, टीम्स, साथ ही साथ उसके बाद मिलेगा गाइस आपको बार्सिलोना T10, जितने भी गाइस डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मैचेस आते हैं हम लोग कवर करते हैं इस चैनल में, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड चाहो तो हमारे टेलीग्राम चैनल एकदम फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। सर्च करना पड़ेगा आपको टेलीग्राम पर जाके fantasyduniya, और मैं डायरेक्ट लिंक टेलीग्राम चैनल का डायरेक्ट लिंक कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा, सबसे ऊपर रहेगा पिन क्या हुआ रहेगा डायरेक्ट लिंक हमारे fantasyduniya टेलीग्राम चैनल का, आप ज्वाइन कर सकते हो उधर से भी। ये रहा कुछ विनिंग्स का, साथ ही साथ मैं एक ऐप का लिंक दूंगा जहाँ पे गाइस स्मॉल लीग्स खेलना बहुत ईजी है। देखो हमारे कुछ fantasyduniya फैमिली मेंबर्स से कुछ स्मॉल लीग विनिंग की फोटोज़ गाइस, बहुत अच्छा विनिंग था गाइस। आई होप ये विनिंग कंटिन्यू रहेगा आप लोग के लिए एंड आप जरूर खेल सकते हो उस ऐप में जहाँ पे गाइस कमीशन भी कम है, कंपटीशन कम है। ऐप का लिंक भी कॉमेंट सेक्शन में मिलेगा एंड साथ ही साथ टेलीग्राम का लिंक भी कॉमेंट सेक्शन में मिलेगा। जल्दी से ज्वाइन हो जाना, आफ्टर टॉस उधर हम लोग टीम डिस्कस करेंगे। ANALYSIS स्टार्ट करता हूँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। अ, जो कराची एंड मुल्तान गाइस, मुल्तान 10 मैच खेल के 6 विन किया था और टेबल टॉपर थे, तो ये फर्स्ट मैच खेलेंगे कराची के साथ, जो टेबल सेकंड में थे 10 मैच में छः, पाँच विन किया था। तो वेन्यू कहाँ होगा, कराची में होगा गाइस। यहाँ पे क्या हुआ था, जो लास्ट मैचेस खेले गए थे वहाँ पे बैटिंग फर्स्ट विन किया था 2, बैटिंग सेकंड विन किया था 5। तो आई थिंक बैटिंग सेकंड थोड़ा ज़्यादा प्रेफर करेगा, खास करके अगर आप देखते हो ना बहुत दिन बाद एक फ्रेश पिच में खेला जाएगा। फर्स्ट इनिंग्स में जरूर बॉल थोड़ा मूवमेंट करेगा, जो सेकंड इनिंग्स में शायद बेहतर बैट में भी आ जाए, पिच भी थोड़ा ज़्यादा पाटा हो जाएगा। तो मैं प्रेफर करूंगा एक टॉस जीतते हुए चेस करने कर, करेंगे। And guys chasing heavy team banana, because आप ध्यान रखना एक चीज़ की दोनों ही टीम ऑलमोस्ट इक्वल लेवल का है। तो मैं बाद में डिस्कस करूंगा, एक टीम थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है उनका इंटरनेशनल एक्सपीरियंस के लिए, अदरवाइज दोनों टीम ऑलमोस्ट इक्वल लेवल के है, ठीक है। एवरेज स्कोर एक सौ पैंसठ गाइस इधर होंगे। अगर 170 के ऊपर हो गया तो शायद चेस करना थोड़ा दिक्कत होगा, 180 के खिलाफ बहुत दिक्कत हो जाएगा। बट अगर 165 और 170 का अंदर रहा गाइस स्कोर, मतलब 170 का नीचे भी हुआ तो आई थिंक चेजिंग टीम बहुत इजीली विन करने वाला है। लास्ट पांच हेड टू हेड में क्या हुआ था, मुल्तान ने गाइस एक विन किया था, कराची ने एक विन किया था, एक सॉरी तीन विन किया था कराची ने एंड uh, एक ड्रॉ हो चुका था। मैं दिखाऊंगा आपको हेड टू हेड मैच। फिलहाल हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कैसे था प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स। चैडविक वेल्टन गाइस, आप इनको ना कंफर्म नहीं पकड़ के चल सकते हो बिकॉज ये lower order middle order batting करेंगे। खास करके चेजिंग में चैडविक वेल्टन का रिकॉर्ड बहुत शानदार है, बट ये ना एक हार्ड हिटर बैट्समैन है, तो आपको लगेगा कि ये फर्स्ट इनिंग्स बेहतर रिकॉर्ड करेगा, बट इनका चेजिंग में रिकॉर्ड अच्छा है गाइस, एक सौ बावन रन था नौ इनिंग्स में लास्ट अब इस सीजन में आप बोल सकते हो। रिजवान को ज़्यादा चांस नहीं मिला बिकॉज इनके पास ऑलरेडी चैरी वेल्टन खेल रहे थे। बाबर आजम गाइस मस्ट बी के ओपन करेंगे, एलेक्स वेल्स गाइस ओपन नहीं करेगा प्रोबेबली, शर्जिल खान ओपन करेंगे, एलेक्स हेल्स वन डाउन खेलेंगे, अच्छे फॉर्म में थे, केवल पाँच इनिंग्स में दो सौ उनचालीस रन बहुत बड़ा बात होता है गाइस, बहुत ही बेटर खेले थे एलेक्स हेल्स। शर्जिल खान जो ओपन करेंगे ताबड़तोड़ बैटिंग करता है गाइस, बहुत कम बॉल में ज़्यादा स्ट्राइक रेट से बैटिंग करेंगे। एज या शायद चांस ना मिले, शेफरन रुदरफोर्ड शायद चांस ना मिले, कैमरन डिलपोर्ट गाइस और शायद टू डाउन बैटिंग करेंगे, खेलने से टू डाउन खेलेगा और थ्री डाउन खेलेगा। अब मैं कंफर्म नहीं हूँ कि कैमरन डिलपोर्ट गाइस पहुँच चुके हैं या नहीं पहुँच चुके, मोस्ट प्रोबेबली ये पाकिस्तान में पहुँच चुके हैं जितना मुझे इन्फॉर्मेशन मिला है। इमाद वसीम पाँच विकेट है, अट्ठाईस ओवर में छः इनिंग्स में बैटिंग करते हुए एक सौ इक्कीस रन गाइस। ये ना इनका रिसेंट फॉर्म मुझे अच्छा लगा था जब पाकिस्तान के लिए खेल रहे थे। ये, ये एक ऐसे प्लेयर है अगर ओपोनेंट में गाइस दोनों ही राइट हैंडेड बैट्समैन हुआ तो ये पावर प्ले में डालेंगे। एंड गाइस इनका मोस्ट ज़्यादातर विकेट्स देखोगे तो इमाद वसीम का पावर प्ले में है, तो ये आफ्टर टॉस में बता पाऊंगा कितना लेफ्ट हैंडर राइट हैंडर उधर खेल रहा है ओपोनेंट में, but I think Imad Wasim एक सेफ चॉइस होगा आपको, आपको कहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन से, right. Aamir Yamin I don't think कि ये खेलने वाले हैं बिकॉज इनके पास और बहुत सारे बॉलर है, जरूर लास्ट मैच खेला था हेड टू हेड में, मैं बताऊंगा रिकॉर्ड। इफ्तिखार अहमद का डोमेस्टिक रिकॉर्ड देखो खास नहीं है, right arm orthodox. Mohammad Amir left arm fast guys, Mohammad Amir एक बहुत अच्छी चॉइस है खास करके गाइस दोनों इनिंग्स में मैं प्रेफर करूंगा बिकॉज एक uh, ये आप बोल सकते हो बहुत दिन से क्रिकेट खेल रहे हैं, इनको मालूम है गाइस कौन से लेंथ में हिट करना है। बट एक चीज़ जो इनको दिक्कत देगा जो मुझे लगता है वो होगा गाइस बहुत दिन बाद left arm sorry left arm pacers जब कमबैक करते हैं गाइस तो इनको बॉलिंग करना थोड़ा दिक्कत होगा। एंड गाइस ये प्रोफेशनल क्रिकेट है, जरूर पाकिस्तान टी ट्वेंटी लीग कुछ दिन आगे हुआ था, प्रोबेबली मोहम्मद आमिर उसमें पार्ट नहीं था जितना मुझे याद है, बट एक अच्छे चॉइस होंगे, ठीक है। मिचेल मैकलेनेगन शायद चांस ना मिला, वकास मसूद खेलते हैं तो जरूर ले सकते हो, लेफ्ट आर्म फर्स्ट एक ही मैच खेला था चार उन्नीस पे दो। वैन पार्नल अगर खेलेंगे जरूर ले सकते हो ये भी, बट वैन पार्नल बहुत दिन बाहर थे क्रिकेट के, तो ये ध्यान देना। मैं मोहम्मद आमिर का कंफर्म नहीं हूँ, मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया, बट वैन पार्नल बहुत दिन बाद आ रहा है तो ले जो पेसर्स है उनको थोड़ा दिक्कत होता है गाइस बहुत दिन बाद खेलना, बट ट्रेंट बोल्ट बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया वो अलग बात। अरशद इकबाल का पाँच मैच में पाँच विकेट था, सोलह ओवर में डालते, उमर आसिफ छः मैच छः विकेट। उमेर खान का था लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स जो छः मैच में सात ओवर चार विकेट, उमेर मीर आठ ओवर में जीरो विकेट था। तो मुल्तान की तरफ अगर देखते हो जीशान अशरफ जो ओपन करेगा बहुत अच्छा चॉइस है जीशान अशरफ, खास करके एक differential captain vice captain choice, hard hitter batsman है, बहुत बड़े बड़े शॉट मतलब हाई स्ट्राइक रेट से खेलते हैं। ब्रैंडन टेलर शायद खेलेंगे, ये थोड़ा कन्फ्यूजन है कि ये खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, खेल सकते हैं गाइस, अगर खेलेंगे जरूर ले सकते हो, बट इनका टी ट्वेंटी रिकॉर्ड देखोगे तो लास्ट तीन आठ तीन बीस, बट ओडीआई में अच्छा परफॉर्मेंस था, पाकिस्तान में मैच चल रहा था, बट इनका टी ट्वेंटी रिकॉर्ड बहुत खास नहीं है, ये दिक्कत देगा आपको। रोहेल नजीर शायद ना खेले। रिली रॉसो गए छः इनिंग्स में एक सौ रन था लास्ट मैच में। खुशदिल शाह जो ओपन कर रहे थे गाइस आठ इनिंग्स में एक सौ पचहत्तर ओपन करेंगे। शान मसूद गाइस ये ना फिफ्थ हाईएस्ट रन गेटर था रिसेंट पाकिस्तान जो टी ट्वेंटी हुआ था नेशनल टी ट्वेंटी कप पाकिस्तान में, तो उसमें फिफ्थ हाईएस्ट रन गेटर थे। एंड गाइस ये एक कंसिस्टेंट बैट्समैन है, अच्छा वाइस कैप्टन ऑप्शन है, खास करके अगर चेजिंग करता है तब शान मसूद को जरूर आप ऐसा वीसी ट्राई कर सकते हो। एडम लीथ का 21 विकेट 122 मैच में दो टू दो हज़ार नौ सौ चौंतीस ऑलमोस्ट तीन हज़ार के करीब रन। बट ये जो पिच है ना पाकिस्तान का, ये थोड़ा आप अगर देखोगे आप ये जो कंडीशन में खेलते थे गाइस यूरोप में एडम लिथ ज़्यादातर इंग्लैंड में खेले होंगे, तो वहाँ से थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा डिफरेंट है गाइस इधर का कंडीशन। शाहीन शाह अफरीदी सात मैच पाँच इनिंग्स सत्तासी रन में सोलह ओवर डालते चार विकेट शाहीन शाह अफरीदी सॉरी शाहिद अफरीदी का। सोहेल तनवीर का आठ मैच में बाईस ओवर दस विकेट गए। सोहेल तनवीर एक कंसिस्टेंट टी ट्वेंटी प्लेयर है, तो इनको आप मिस मत करना। अब अगर सेफ जाना चाहते हो जरूर इनके साथ जाना। रवि बोपारा का इक्यावन रन चार इनिंग्स में दो ओवर। फिर जोई डेनली सात विकेट तेरह मैच एक सौ पच्चीस, शायद ये ना खेले बिकॉज इनके पास already guys quality leg spinners है, तो आई थिंक जो जो डेनली ना भी खेले बिकॉज इनसे बेहतर होगा इमरान ताहिर को खिलाना, जो शायद पक्का खेलने वाले आठ मैच चौबीस ओवर में दस विकेट, कमाल के बॉलर है, आपके लिए मस्ट पिक है। Even first innings even second innings दोनों इनिंग्स अगर मैं तो प्रेफर करूंगा, अगर फर्स्ट इनिंग्स इनका बॉलिंग होता है तो एक आधा टीम में वाइस कैप्टन भी ट्राई करना बाबर आजम के साथ कॉम्बिनेशन में। ओके, जुनैद खान लास्ट सीजन में थोड़ा इंजरी प्रॉब्लम भी था, दो मैच में केवल छः ओवर से दो विकेट था। लियास गाइस, ये Mohammad Lias right arm medium guys, ये एक ना बहुत बड़े विकेट टेकिंग ऑप्शन है, एक आधा टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हो। ये हर समय गाइस बहुत कम ओवर करेंगे बट एक आधा विकेट आपको जरूर लेके दे दे। मोहम्मद इरफान का चार विकेट था गाइस, सीजन इनका बहुत खराब था, सात मैच में केवल ही चार विकेट, बट एक इकोनॉमिकल बॉलर थे गाइस, ऑलमोस्ट हर मैच में बीस चौबीस के करीब रन दे रहे थे बट विकेट लेस जा रहा था, तो ये थोड़ा दिक्कत देगा इनको। Usman Qadir leg left arm sorry leg spin करेंगे। आ, आ, ये शफीक दो मैच सात ओवर में दो विकेट, बिलावल भट्टी शायद इनका चांसेस ना मिले। तो हेड टू हेड में आता हूँ गाइस, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना बिकॉज आफ्टर टॉस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एंड अब हम लोग आते हैं गाइस, पहले हेड टू हेड देख लेता हूँ फिर मैं ANALYSIS सेक्शन में जाता हूँ, ठीक है। जो रिसेंट मैचेस हुआ था देखो एक सौ छियासी हुआ था, मैंने बोला एक सौ अस्सी के ऊपर, ये दूसरे मैचेस थे बट कराची गाइस एक सौ चौंतीस तक पहुंच पाया, जिसमें जीशान अशरफ का तेईस, शान मसूद इकसठ रन किया था गाइस, एंड फिर आ, इमरान ताहिर का तीन विकेट था, था मोहम्मद लियास का एक विकेट, शाहीन शाह अफरीदी का दो विकेट, सोहेल तनवीर का दो विकेट, मोहम्मद इरफान का एक विकेट। गाइस एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ, शान मसूद का हम लोग एक बार रिकॉर्ड देख लेते हैं। जो शान मसूद है ये रहा इनका गाइस आठ इनिंग्स में दो सौ तिरपन रन, ये एक कंसिस्टेंट प्लेयर है गाइस, इनको अपनी टीम में मिस मत करना। एंड गाइस अगर मुल्तान को गाइस अच्छा परफॉर्मेंस करना होगा तो शान मसूद एक बहुत अच्छे चॉइस होने वाले हैं, साथ ही साथ इमरान ताहिर, इन दोनों को चलना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर इन दोनों से कोई एक भी नहीं चला आई थिंक मुल्तान ये मैच हार जाएगा। कराची से गाइस बाबर आजम चले नहीं, शार्जिल का सोलह था, एलेक्स हेल्स का उनतीस था, मोहम्मद आमिर का दो विकेट था, इफ्तिकार एंड उमैद का एक एक विकेट था। फिर मुल्तान कराची जहाँ पे गाइस मैच एक सौ दो तक मुल्तान पहुँच सका गाइस, यहाँ पे भी अच्छा शाहिद शाह अफरीदी बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए, यामीन का दो था, इमाद का दो विकेट था, आमिर एंड उमर खान एक विकेट।
तो ANALYSIS सेक्शन में देखो गाइस, उसका पुराना रिकॉर्ड मैंने नहीं लाया बिकॉज उसके पुराने रिकॉर्ड्स में गाइस बहुत ज़्यादा न्यू प्लेयर्स ऐड हो चुके हैं दोनों ही टीम में, तो बेटर होगा कि वो रिकॉर्ड्स मत देखो। Lots of if players will play after break, हाँ बहुत सारे प्लेयर्स गाइस जो ब्रेक के बाद खेलेंगे, खास करके जो इंग्लैंड के प्लेयर्स आ रहे हैं गाइस, मतलब बाहर के प्लेयर्स आ रहे हैं कुछ, वो भी खेलेंगे गाइस। थोड़ा ब्रेक ज़्यादा ही था एंड खास करके मोहम्मद आमिर अगर देखोगे तो ब्रेक के बाद खेलेगा, तो इनको थोड़ा प्रॉब्लम होगा। खास करके अगर आप देखोगे कुछ दिन आगे जो मैचेस हुआ था आईपीएल का, उसमें शुरू के मैचेस में चेजिंग जो फर्स्ट मैच था उसमें भी चेजिंग अच्छा हुआ एंड आई प्रेफर करूँगा मैं चेजिंग शायद इस मैच में भी थोड़ा बेटर हो जाए एंड ग्राउंड भी चेजिंग फेवर फेवरेट है, तो मैं जो टीम चेस कर रहा है वो हैवी बनाऊंगा। Safe captain Babar, Alex Hales, Shan Masood, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। जनता क्या करेगा, बाबर शान मसूद को कैप्टन वाइस कैप्टन, शायद शान मसूद को ना बनाए एलेक्स हेल्स को बनाए, बट मैं प्रेफर करूंगा अगर चेज होता है शान मसूद को आप वीसी रख देना, ठीक है। बाबर एक सेफ कैप्टन है, इनको ही रखना है, ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है एंड खास करके इंग्लैंड के लिए सॉरी ये पाकिस्तान के लिए खेल के भी आ रहे, तो ये फेवर करूँगा, बट शान मसूद को आप जरूर ट्राई करना। डिफरेंशियल बहुत बड़े differential, Mohammad Ilyas first innings bowling होता है तो ये डेथ डालेगा, डेथ डालेगा तो मोहम्मद इलियास शायद दो विकेट ले जाए, तो ये एक अच्छे चॉइस। ब्रैंडन टेलर इनको एक रिसेंटली ये खेल के आ रहे हैं गाइस, बहुत ही रिसेंटली खेल के आ रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, तो ये भी फॉर्म में है गाइस। शार्जिल खान ये बहुत हाई हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग करता है, तो एक आधा टीम में इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना बिकॉज मैं आफ्टर टीम फाइनल टीम उधर ही दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल बहुत इंपॉर्टेंट है। फिलहाल मैंने जो वो कैप्टन वाइस कैप्टन किया, देखो मैंने एकदम सेव किया, बट मैं सेफ नहीं जाऊँगा, मैं थोड़ा तो डिफरेंट ट्राई करना है। शान मसूद को मैंने वीसी ट्राई किया, आजम को कैप्टन, एलेक्स हेल्स, शर्जिल खान को ले लिया, खुशदिल शाह। फिर अब मैं ज़्यादा विकेट बैट्समैन को इसीलिए लिया बिकॉज आई थिंक कि दोनों ही टीम सेंसिबल खेलेगा, प्ले ऑफ है तो शुरू से नहीं मारने का ट्राई करेगा, तो आई थिंक मुझे नहीं लगता पाँच से छः विकेट गिरने वाले हैं गाइस। ये मैं ज़रूर चेजिंग फेवरेट टीम बनाऊंगा, बट तभी भी मैं प्रेफर, मुझे नहीं लगता कि फर्स्ट इनिंग्स में भी शायद सात आठ विकेट से सात आठ विकेट गिर जाए, ठीक है। जीशान अशरफ, तो दोनों ही टीम के पास बैट्समैन है ऑलरेडी, बहुत अच्छे अच्छे बैट्समैन है। इमाद वासिम, फिर मोहम्मद आमिर, इमरान ताहिर, ये मोहम्मद इरफान और सोहेल तानवीर, इन दोनों से किसी एक को मैं लूँगा। तो ये मैं डिसाइड करूँगा किन का बैटिंग है, कौन चेज कर रहा है। तो final team after toss Telegram पे मिलेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। आप जरूर एक आधा टीम में डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हो शान मसूद को as a captain, because Babar Azam बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त फॉर्म में लगे नहीं मुझे रिसेंटली पाकिस्तान के लिए। एंड एक आधा टीम में आप जरूर शार्जिल खान को भी बना देना बिकॉज ये भी एक अच्छे ऑप्शन है। दोनों शान मसूद एंड शार्जिल खान एक डिफरेंशियल कैप्टन वाइस कैप्टन होने वाले। फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर देना। Thank you guys.